हेलो एवरीवन, आज हम देखने जा रहे हैं क्लास 10th history का हमारा chapter print culture and the modern world. और इस चैप्टर का आज जो टॉपिक हम कवर करेंगे वो है women and print. अब ये क्या है वो समझ लेते हैं। पहले हम इस टॉपिक के बारे में बात करते हैं, चैप्टर के बारे में, कि आखिर चैप्टर किस बारे में है। चैप्टर जो है वो है हमारा बुक्स के बारे में। जो ये चैप्टर है वो है हमारा प्रिंट्स के बारे में, जो कि हमें एक बेसिक आइडिया बताता है किस तरीके से इस एक प्रिंट ने पूरे वर्ल्ड को चेंज कर दिया था। अब हम इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स देख चुके हैं। अभी का जो टॉपिक हमारा है वो है women and print. अब हम ये देखेंगे किस तरीके से वुमेन्स का जो रोल है प्रिंट के अंदर वो कैसा रहा है। मतलब कौन कौन से ऐसे वुमेन राइटर्स थे जिन्होंने स्टार्टिंग करी थी कि आखिर वुमेन्स की जो लाइफ चल रही है, जो एक्सपीरियंस वो लोग कर रहे हैं वो आखिर कैसा है, ये सारी चीजें किस तरीके से शुरू होती है, ये हम जानेंगे आज के हमारे इस वीडियो के अंदर। हम ये देखते हैं कि जो हमारी वुमेन्स है, वुमेन्स के अंदर जो लीव्स है, उनकी जो फीलिंग्स है, उनके बारे में जो टॉपिक्स है उसके बारे में हमें बहुत कम ही पढ़ने को मिलता है। हम देखते हैं कि हमारे इस पूरे इस सिस्टम की जो एक शुरुआत है उसके अंदर हमें देखने को मिलता है पैट्रियार्की। अब पैट्रियार्की का मतलब है कि जो पूरा रोल है, इंपॉर्टेंट रोल, वो किसका है? मैन का है सोसाइटी के अंदर। पर हम ये देखते हैं कि 19th century के अंदर अब कई सारे चेंजेस आने शुरू हो चुके थे। अब लोग बदल रहे थे, वो समझ रहे थे कि हाँ कुछ ना कुछ ऐसी चीज तो है, कुछ ना कुछ ऐसी कमी जो है वो अब हमें बदलनी होगी, कुछ ना कुछ चीजें हमें चेंज करनी होगी। हम देखते हैं कि lives and feelings of women begin to be written and practically, या फिर मैं कहूँ particular vivid and intense ways के अंदर। हम देखते हैं कि वुमेन्स जो थी वो अपने एक्सपीरियंसेस को, अपनी लाइफ को अब लिखना शुरू कर देती है। वो लोगों को भी बताती है कि देखो हमारी लाइफ जितनी आप लोगों को इजी लगती है उतनी इजी है नहीं, इसमें कई सारी प्रॉब्लम्स हैं। इन प्रॉब्लम्स के बारे में अब वो लोगों से बात करने लग जाती है। और लोगों से बात करने की जब मैं बात करूं तो हम देखते हैं लोगों से कम्युनिकेट करने के लिए वो प्रिंट का यूज करती है। लोगों तक पहुंचने के लिए वो लोग प्रिंट का यूज करते हैं, वो अपनी बातों को लिखना शुरू कर देते हैं। हम आगे देखते हैं कि जो वुमन रीडर्स होते हैं, या फिर मैं ये कहूँ कि वुमन राइटर्स जो थी, वो ज्यादातर मिडिल क्लास हाउस होल्ड से देखने को मिलती थी। मतलब मिडिल क्लास ही एक ऐसी क्लास थी जहां से ज्यादातर वुमन राइटर्स और वुमन रीडर्स हमें देखने को मिला करते थे। अब मिडिल क्लास जो है ना, इसका रोल आप 19th century में हर जगह देखने वाले हो। ऐसी कोई जगह बचेगी ही नहीं जहां पे आप मिडिल क्लास का रोल नहीं देखोगे। कोई मूवमेंट हो जाए, कोई सोशल रेवोल्यूशन हो जाए, सभी चीजों में मिडिल क्लास का रोल इंपॉर्टेंट रहा है। तो हम देखते हैं कि वुमेन्स की अगर हम बात करें रीडरशिप की, या फिर मैं बात करूं राइटिंग्स की, तो वो भी हमें मिडिल क्लास से ही देखने को मिलती है। अब हम ये देखते हैं कि आखिर ये मिडिल क्लास ही ऐसा क्यों कर रही थी। तो देखो, लिबरल जो हस्बैंड्स हुआ करते थे, जो फादर्स हुआ करते थे ना, वो ये जान चुके थे कि है ना वुमन एजुकेशन भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब वुमेन्स को भी पढ़ाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। पर अब इन्हें पढ़ाया किस तरीके से जाए, तो पढ़ाने के लिए हम देखते हैं कि उनको वो एजुकेट करने लग गए थे घरों पर ही, ठीक है। मतलब वुमन एजुकेशन की जो शुरुआत है वो घरों से ही हो चुकी थी। पर समय के साथ अब हम देखते हैं कि वुमेन्स के लिए डेडिकेटेड स्कूल्स भी हमें देखने को मिलते हैं। हम देखते हैं कि स्कूल्स जो थी, वुमेन स्कूल्स जो थी, वो एग्जिस्टेंस में आने लग गए थे, अब सामने आने लग गए थे। तो ज्यादातर जो लिबरल हस्बैंड्स हुआ करते थे, फादर्स हुआ करते थे ना, वो अपने वुमन फॉक्स को वहां भेज दिया करते थे। वुमन फॉक्स कौन होते हैं? मतलब जो महिलाएं हैं, जो वुमन है उनके घर की, मतलब उनकी माताएं, बहनें, उनकी वाइफ, कोई भी जो है, उन सभी को वो पढ़ने भेजने लग चुके थे। आगे हम देखते हैं कि जो ये होम एजुकेशन की जो ये शुरुआत होती है मिडिल क्लास में हो चुकी थी। साथ ही हम देखते हैं कि वुमेन्स को स्कूल्स भेजने की शुरुआत भी हो चुकी थी। और सबसे पहले जो स्कूल्स है वो हमें सिटीज में, टाउन्स में देखने को मिलते हैं। और उसके बाद हम ये देखते हैं कि धीरे धीरे ये कई सारे गांवों तक भी फैलना शुरू हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं तो कई सारे जनरल्स हमें देखने को मिलते हैं। कई सारे जनरल्स जो थे वुमेन्स के लिए डेडिकेटेड होके वो लिखे जाते थे। और मजे की बात तो ये है कि उन जनरल्स को लिखने वाले भी कौन हुआ करती थी? वुमेन्स ही हुआ करती थी। राइटिंग बाय वुमन, वुमेन्स ही जनरल्स को लिखा करती थी। इस जनरल्स के अंदर वो क्या बताया करती थी? तो वो उसमें बताया करती थी कि आखिर वुमन को पढ़ाना क्यों जरूरी है, why women should be educated. क्योंकि हम ये देखते हैं, अगर हम आज की ही बात करें, एक जो एजुकेटेड वुमन होती है ना, वो घर को, अपनी हेल्थ को, अपनी फैमिली को एक अच्छे और एक बढ़िया तरीके से सपोर्ट कर पाती है, उसको चला पाती है as compare to uneducated womens के। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, तो देखो हम ये देखते हैं ना कि एक अगर एजुकेटेड मदर होगी तो वो क्या करेगी ना, अपने बच्चों को पढ़ा सकेगी, वो अपने बच्चों को भी एजुकेट कर सकेगी। और इसका सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा बच्चे पे, इसका सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा आने वाली जनरेशन पे। तो हम देखते हैं कि वुमेन एजुकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं कि वुमेन्स के लिए कई सारे नए नए टाइप के सिलेबस और मैं ये कहूँ कि सुटेबल रीडिंग मटेरियल्स भी जो थे वो बनाए जाने लग गए थे, जिसको वो होम बेस्ड स्कूलिंग के अंदर यूज कर सकते थे। हमने क्या देखा था कि मिडिल क्लास की या फिर मैं कहूँ कि वुमेन एजुकेशन की शुरुआत जो है वो घरों से हुई थी, मतलब घरों पे ही उनको पढ़ाना स्टार्ट कर दिया था। अब ऐसे में अगर उनको घर पे ही पढ़ाना था तो उसके लिए एक नया सिलेबस होना चाहिए था, उनके लिए एक अच्छा सुटेबल रीडिंग मटेरियल होना चाहिए था। तो ये दोनों चीजें जो हैं वो छापी जानी स्टार्ट हो चुकी थी, मतलब उनका प्रिंटिंग जो था वो स्टार्ट हो चुका था। अब देखो सब बढ़िया बढ़िया चल रहा है। वो जो हमारी मिडिल क्लास वुमन है वो पढ़ती भी जा रही है, लिबरल जो भी हस्बैंड्स वगैरह थे वो भी अपने जो वुमन फॉक्स है उनको पढ़ा रहे हैं, कर रहे हैं, बहुत अच्छी कहानी चल रही है। पर अब इस कहानी में ट्विस्ट आने वाला है। ट्विस्ट आता है कंजर्वेटिव हिंदूज के कारण, या फिर मैं कहूँ कि कंजर्वेटिव एक होता है ना, कंजर्वेटिव जो होते हैं। अभी कंजर्वेटिव कौन होते हैं? तो देखो, कंजर्वेटिव वो लोग होते हैं जो किसी भी तरीके का चेंज जो है वो सोसाइटी में नहीं चाहते हैं। उनका मानना है जो जैसा चल रहा है वो वैसा चलता रहे, वही बढ़िया है, और जो जैसा पहले चला करता था अगर वैसा चलने लग जाए तो फिर तो आहा मजा आ जाएगा। पर हम ये देखते हैं कि ये जो कंजर्वेटिव थॉट्स थे ना, वो 19th century के टाइम पे बहुत ही ज्यादा लाइक एक होता ना अपने एक्सट्रीम लेवल पे थे। अब वो थॉट्स कैसे थे तो उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। अगर हम कंजर्वेटिव हिंदूज की बात करें तो कंजर्वेटिव हिंदूज को ये मानना था, उनका ये बिलीव था कि अगर हम अपनी गर्ल्स को, हम अपनी वुमेन्स को अगर लिटरेट कर देंगे, कि एक जो लिटरेट गर्ल होती है वो बहुत जल्दी क्या हो जाती है, विडो हो जाती है। अब देखा जाए तो सोसाइटी के अंदर इतना ज्यादा कड़वी कड़वी चीज क्यों बोली गई, ताकि उस सोसाइटी के अंदर क्या किया जा सके, कंजर्वेटिविज्म को फैलाया जा सके, लोग जो है कंजर्व कर सके कि हाँ हमें वुमेन्स को नहीं पढ़ाना है। इसी कारण से जो कंजर्वेटिव हिंदूज थे वो ऐसा सोसाइटी में कह रहे थे कि अगर हमने महिलाओं को पढ़ा दिया तो वो बहुत जल्दी विडो हो जाएगी। और अगर इस जगह पे हम मुस्लिम्स की बात करें तो वो भी पीछे नहीं रहे थे। मुस्लिम जो थे वो अपनी पूरी सोसाइटी में ये चीजें फैलाना शुरू कर चुके थे कि अगर हम वुमेन्स को एजुकेट करेंगे, अगर हम वुमेन्स को एजुकेट करेंगे तो वो जो रोमांसेस है उनके चक्रों में पड़ जाएगी, मतलब जो ये लव वगैरह होता है ना, इन चक्रों में पड़ जाएगी। तो उनका मानना था कि वुमेन्स जो है अगर हम उन्हें एजुकेट करेंगे, अगर हम उन्हें पढ़ाएंगे लिखाएंगे तो वो जो उर्दू रोमांसेस होते हैं, उर्दू के अंदर, उर्दू लैंग्वेज के अंदर लिखी हुई जो कहानियां हैं रोमांस के बारे में, लव स्टोरीज के बारे में, उनके चक्रों में पड़ जाएंगे। और अगर वो उनके चक्रों में पड़ गए तो उसके बाद तो कहानी ही बदल जाएगी। तो हम अगर हिंदूज की बात करें, हम बात करें मुस्लिम्स की, तो कोई भी पीछे नहीं था, सब अपनी सोसाइटी को कंजर्व रखने की कोशिश कर रहे थे। पर क्या ऐसी सोसाइटी बन पाई? तो हम आज के टाइम में देखते हैं कि ऐसी कोई सोसाइटी है नहीं। आज हम ये जानते हैं, हम ये मानते भी हैं कि एक वुमन का एजुकेटेड होना उतना ही जरूरी है जितना एक मैन का एजुकेटेड होना है। तो दोनों इक्वल जगह पे खड़े हैं। तो ऐसे कोई भी टाइप के कंजर्वेटिव एक सोच को हमें नहीं रखना है, उसको बदलना है, उसकी जगह पे हमें एक लिबरल सोच को रखना है। अब देखो, कंजर्वेटिव अपनी बात कर रहे थे कि वुमेन्स को नहीं पढ़ाना, तो ऐसे में वुमेन रिबेलियंस भी कहां से पीछे रहने वाली थी। अब कई सारी वुमेन्स जो थी वो क्या कर रही थी, रिबेल कर रही थी। उन्होंने बोला कि आखिर कंजर्वेटिव ऐसी बात कैसे कर सकते हैं, कंजर्वेटिव जो है ऐसा कैसे बोल सकते हैं कि अगर आपने महिला को पढ़ा दिया तो वो बहुत जल्दी वीडो हो जाएगी। ये कोई बात हुई, ये कोई रिलेशन हुआ इन चीजों का? तो ऐसे में हम देखते हैं कि कई सारी जो वुमेन्स थी वो रिबेल करने लग जाती है इन प्रोहिबिशन के पीछे।
ऐसे में सबसे पहला हम ये कह सकते हैं कि एक सबसे पहले राइटिंग जो है वो हमें देखने को अब मिलने वाली थी। देखो अभी तक तो हमने कॉन्सेप्ट समझ लिए कि आखिर क्या चल रहा था। अब हम बात कर लेते हैं कुछ फैक्ट्स की, और फैक्ट्स की अगर हम हिस्ट्री में बात करेंगे तो हम बात करेंगे कुछ राइटर्स की जिन्होंने ऐसा वाकई में बोला था कि सोसाइटी में ये चीजें गलत है, ये चीजें नहीं होनी चाहिए। तो अब ऐसे में हम बात करते हैं ईस्ट बंगाल की। ईस्ट बंगाल के अंदर 19th century का टाइम था। ईस्ट बंगाल के अंदर 19th century के अंदर एक महिला आती है जिनका नाम था रस सुंदरी देवी। अब ये जो रस सुंदरी देवी थी ना, ये हमारी सोसाइटी को चेंज करना चाहती थी। और अगर मैं ये कहूँ कि सोसाइटी को चेंज नहीं भी करना चाहती थी तो ये सिर्फ बताना चाहती थी कि जो वुमेन्स है ना, उनकी लाइफ कितनी खराब है। अब रस सुंदरी देवी के बारे में हम जाने तो ये एक यंग मैरिड गर्ल थी जो कि ऑर्थोडॉक्स हाउस होल्ड में रहा करती थी। ऑर्थोडॉक्स की मैं बात करूँ तो जो एक होता है ना कंजर्वेटिव, एकदम खतरनाक टाइप का कंजर्वेटिव जो लोग होते हैं, उनके बारे में बात की जा रही है कि इनका जो घर था वो बहुत ही ज्यादा ऑर्थोडॉक्स था। वो नहीं मानता था कि महिलाओं को पढ़ाया जाना चाहिए, वुमेन्स को एजुकेट करना चाहिए। हम ये देखते हैं learn to read in the secrecy of her kitchen. अपने किचन के अंदर सीक्रेटली एक वो पढ़ना शुरू कर देती है। जब वो पढ़ने लगती है, वो जानने लगती है, सोसाइटी को समझ जाती है, तब वो कहती है कि सोसाइटी तो जैसे चल रही है वैसे तो नहीं चलना चाहिए, इसके अंदर कुछ तो चेंज होना चाहिए। तो ऐसे में वो अपनी एक ऑटोबायोग्राफी लिख देती है। अब ऐसी ऑटोबायोग्राफी का जो नाम था वो था अमर जीवन। अमर जीवन लिखा था किसने? राजसुंदरी देवी ने। अब ये जो राजसुंदरी जो देवी है, इन्होंने ये कब लिखा था? ये लिखा था 1876 के अंदर। 1876 की इस ऑटोबायोग्राफी के अंदर आखिर वो क्या लिखती है? तो वो ये लिखती है कि देखो सोसाइटी जो है बहुत ज्यादा कंजर्वेटिव है, जिसके कारण महिलाओं को बहुत सारी चीजें फेस करनी पड़ रही है। और ये एक ऐसी पहली ऑटोबायोग्राफी थी जो हमारे सामने आती है। First full length autobiography published in the Bengali language. और ये किस लैंग्वेज में थी? ये बंगाली लैंग्वेज में थी। क्यों थी? क्योंकि यहाँ के जो राइटर थे वो कहाँ से थे? ईस्ट बंगाल से थे, तो उन्होंने अपनी लोकल लैंग्वेज में ही इसे लिख दिया। 1860s की अगर हम बात करें तो बंगाली कैलाश क्या है, कैलाश वासिनी देवी के बारे में हम बात करते हैं। 1860 में एक बंगाली राइटर और आते हैं कैलाशी वासिनी देवी जी, जिन्होंने वुमेन्स के एक्सपीरियंस को अपने बुक में लिखा। अब इन्होंने जो चीज लिखी वो क्या थी, किस बारे में ये लोग लिख रही थी? अभी हमने देखा ना रस सुंदरी देवी थी, अब ये कैलाश वासिनी देवी जी भी आ गए हैं, तो आखिर ये लिख किस बारे में रहे थे वो भी हम जान लेते हैं। तो देखो हम ये देखते हैं कि ये लिख रहे थे about how women were imprisoned at home. मतलब हम देखते हैं कि महिलाओं को किस तरीके से घर में कैद करके रखा जाता है, उसके बारे में ये लिख रही थी। साथ ही किस तरीके से महिलाओं को हमेशा इग्नोरेंस में रखा जाता है, उनकी चीजों को, उनके कामों को, उनके वर्क को इतनी वैल्यू नहीं दी जाती है कि आखिर इनका वर्क भी वैल्यूबल है। Forced to do hard domestic labour and treated unjustly by the very people they served. हम देखते हैं कि महिलाओं को मजबूर किया जाता है कि वो डोमेस्टिक चोर्स करे, मतलब घर के काम काज करे, और उसके बावजूद जब वो घर के काम कर रहे हैं उसके बावजूद भी उन्हें अच्छे से ट्रीट नहीं किया जाता जो लोगों के लिए वो काम कर रही थी, मतलब घर के ही लोग जो है उनके वर्क की वैल्यू नहीं कर रहे थे। 1880s का टाइम अब शुरू हो जाता है। 1880s के टाइम में हम प्रेजेंट डे महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं, ताराबाई शिंदे की और साथ में पंडिता रामाबाई की। अभी तक के कैरेक्टर बंगाल से थे, अब जो कैरेक्टर हमारे सामने आ रहे हैं या फिर मैं कहूँ जो राइटर्स हमारे सामने आ रहे हैं वो है प्रेजेंट डे महाराष्ट्र के। महाराष्ट्र के राइटर्स हैं ये। महाराष्ट्र के राइटर जो है वो भी लिखते हैं पैशनेटली, एकदम एंगर से, एकदम गुस्से से ये लिखते हैं किसके बारे में, miserable lives of upper caste Hindu women. मतलब जो अपर कास्ट हिंदूज हैं उनके अंदर जो वुमेन्स रहती है उनकी लाइफ कितनी ज्यादा क्रिटिकल है उसके बारे में पंडिता रामाबाई और ताराबाई शिंदे लिखते हैं। स्पेशली विडोज के बारे में वो लिखना शुरू होते हैं। तो देखो, हमने बंगाल की बात कर ली, हमने महाराष्ट्र की बात कर ली, अब हम बात करते हैं एक तमिल नोवेल की। अब एक वुमन थी जिन्होंने तमिल नोवेल लिखा था जिसके अंदर वो बताती है कि किस तरीके से एक महिला जो है क्या हो रखी है, सोशल रेगुलेशन के अंदर कन्फाइंड हो रखी है, मतलब बंद रखी है। अब सोशल रेगुलेशंस क्या क्या होते हैं वो भी जान लो, ठीक है ना। सोशल रेगुलेशन जैसे कि अगर मैं बात करूं हिंदूज की, तो हिंदूज में आपने देखा होगा कि पर्दा प्रथा होती है, मतलब हमारे यहाँ पे होता है कि घूंघट रखना होता है, मतलब जो भी आपके बड़े हैं उनके सामने आपको घूंघट रखना होगा। ऐसा महिलाओं के लिए रेगुलेशन बनाए हुए हैं सोसाइटी में। अगर हम मोहम्मडन्स की बात करें, मुस्लिम्स की बात करें, तो हम देखते हैं कि उनमें है ना पूरा वो हिजाब पहना जाता है, ठीक है, ब्लैक कलर वाला। तो ये जो चीजें हैं उनके सोशल रेगुलेशंस हैं कि आप अगर महिला हो तो आपको घूंघट रखना पड़ेगा, आपको ये हिजाब पहनना ही पड़ेगा, अगर आप नहीं पहनते हो तो आप सोशल रेगुलेशन को वायलेट कर रहे हो और अगर आपने ऐसा किया तो आपको इसकी पनिशमेंट भी मिलेगी। ऐसी कुछ चीजें जो थी ना उस टाइम की सोसाइटी में हमें बहुत ज्यादा देखने को मिलती थी। आगे बढ़ते हैं। For various reason my world is small, more than half of my life is happiness has come from books. तो जो ये तमिल नोवेल था ना, इसके अंदर जो वुमन थी उन्होंने अपने बारे में सिर्फ इतना बताया कि देखो मैं है ना बहुत ही ज्यादा इस सोशल रेगुलेशन से परेशान हो चुकी हूँ, अब मेरी जो लाइफ है ना वो बहुत ही छोटी है, मतलब मेरा जो वर्ल्ड है, मेरी जो दुनिया है वो बहुत ही ज्यादा छोटी है, और उस छोटी दुनिया के अंदर अगर मेरे लिए कोई चीज खुशी देती है, मेरे लिए कोई चीज हैप्पीनेस का तरीका बनती है, तो वो है सिर्फ और सिर्फ मेरी बुक। मतलब बुक से उन्हें क्या मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है, बुक्स पढ़ते हैं तो उन्हें अच्छा लगता है। अब चलो ये कहानी खत्म हो गई, हमने फैक्ट्स के बारे में पढ़ लिया।
अब हम बात करते हैं ऐसी कौन सी लैंग्वेज है जिसमें सबसे पहले प्रिंट्स आए थे। तो देखो हम ये देखते हैं कि उर्दू, तमिल, बंगाली, मराठी इन लैंग्वेजेस के अंदर सबसे पहले हमें प्रिंट या फिर मैं ये कहूँ बुक्स वगैरह देखने को मिल गई थी। जबकि अगर हम हिंदी की बात करते हैं तो हिंदी के अंदर जो प्रिंट्स है वो हमें 1870s के बाद ही देखने को मिलते हैं, उससे पहले ऐसा कुछ भी हमें देखने को नहीं मिलता है। Last segment devoted to women education. अब ये जो लैंग्वेजेस थी जिनके अंदर कुछ भी लिखा जा रहा था, मैं कहूँ इसका फर्स्ट फेज जब चल रहा था ना, तो सबसे ज्यादा ऐसी कौन सी चीजें थी जिसके बारे में बातें की जा रही थी। मतलब बुक्स में कुछ तो लिखा होगा, कोई टॉपिक होगा ना जिसके ऊपर बुक लिखी होगी, वो टॉपिक कौन सा था? वो टॉपिक हुआ करता था ये वुमन एजुकेशन को लेके। मतलब बात की जाती थी कि आखिर वुमन को एजुकेट करना क्यों जरूरी है। मतलब बाकी बातें बाद में कि हाँ उनकी लाइफ में क्या प्रॉब्लम है, पहले तो सबसे बड़ी दिक्कत जो है वो है उनकी एजुकेशन। तो सबसे पहले एजुकेशन उनको दी जाए। अर्ली 20th century के हम बात करते हैं जिसके अंदर कई सारे जनराज जो है जो लिखे जाने शुरू हो जाते हैं। Written for and sometimes edited by women become extremely popular. अब महिलाएं जो है ना वो कई सारे जनराल्स को लिखने लग गई थी, मतलब ऑथर बन गई थी, लिखना शुरू कर देती है, राइटर बन जाती है, ठीक है। रीडर ग्रुप तो हमें देखने को मिल ही चुका था। अब हम देखते हैं 20th century में कई सारे राइटर्स भी हमें देखने को मिलते हैं। अब ये जो कई सारी राइटिंग्स जो उन्होंने लिखी थी वो बहुत ही ज्यादा पॉपुलर भी हमें देखने को मिलती है। अब ये जो बुक्स है उनके अंदर कौन कौन से टॉपिक्स हुआ करते थे उसके बारे में भी मैं बात कर लेता हूँ। पहला टॉपिक वुमन एजुकेशन। तो क्या कहानी खत्म हो गई क्या? नहीं, यहाँ से तो शुरू हुई थी। वुमेन एजुकेशन के साथ साथ वुमेन्स एजुकेशन, साथ साथ विडोहुड देखने को मिल रहा था, साथ साथ में विडो रीमैरिज और नेशनल मूवमेंट से रिलेटेड जो इश्यूज थे ना वो इन नई टाइप ऑफ बुक्स में हमें देखने को मिल रहे थे। पर ये सारी चीजें जब हो रही थी ना तो उस दरमियान हम एक चेंज देखने वाले थे। देखो हमने क्या देखा था ना कि हमेशा हम ये देखते हैं कि एक मतलब हमेशा एक कोई भी अगर हम सिचुएशन लेंगे तो उसके दो पार्ट होंगे, एक उसका गुड पार्ट होगा, एक उसका बैड पार्ट होगा। तो गुड पार्ट क्या था कि कई सारे वुमेन्स वगैरह अब हमारे सामने आ रही थी, पर अब हम देखते हैं कि लोग जो है ना वो नहीं चाहते थे, मतलब जो कंजर्वेटिव्स है वो नहीं चाहते थे कि किसी भी तरीके से वुमेन्स को एजुकेट किया जाए। तो अगर वुमेन्स को एजुकेट किया जाने के वो एकदम अगेंस्ट में थे तो अब वो क्या करते, तो अब वो उसके अगेंस्ट में लिखना शुरू करते। लिखा गया कि वुमेन को पढ़ाना क्यों जरूरी है, तो कुछ लोगों ने लिखा कि इसको वुमेन्स को पढ़ाया जाना क्यों नहीं जरूरी है, ठीक है ना। किसी ने विडो रीमैरिज के बारे में लिखा तो किसी ने ये लिख दिया कि विडो रीमैरिज जो है सोसाइटी में होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जो विडो रीमैरिज है वो तो गलत है।
तो ये चीजें हमें देखने को मिलती है। ऐसे में ही एक नाम हमारे सामने आता है राम चड्ढा का। अब ये जो राम चड्ढा ने कुछ जो एक बुक लिखी होगी वो बहुत ही ज्यादा फास्टली सेल हुई थी, मतलब बहुत जल्दी जल्दी ही बिक गई थी। देखो मार्केट में दो चीजें जल्दी ट्रेंड होती है, ठीक है, या तो किसी ने कुछ बहुत ही अच्छा काम किया हो या किसी ने कुछ बहुत ही बुरा काम किया हो, ठीक है ना। ये जो दो टाइप के लोग होते हैं ना वो बहुत जल्दी वायरल हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर उनको ट्रेंड होना है तो कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। तो ऐसे में राम चड्ढा ने एक बुक लिखी जो किसके बारे में थी, स्त्री धर्म विचार, स्त्री धर्म विचार to teach women how to be obedient wives. इन्होंने लिखा, राम चड्ढा जी ने लिख दिया कि आखिर एक वुमन को किस तरीके से ओबीडेंट वाइफ बनना है, मतलब एक आज्ञाकारी वाइफ बनना है, उसके बारे में इन्होंने लिखा, जिसका नाम था स्त्री धर्म विचार, कि आखिर एक स्त्री का क्या धर्म होना चाहिए, एक स्त्री को मतलब एक वुमन को कैसे काम करना चाहिए, उसका क्या धर्म है, उसके लिए क्या क्या ऑब्लिगेशन है जो उसे याद रखनी चाहिए। ऐसी कुछ चीजें राम चड्ढा ने अपने इस बुक के अंदर या फिर मैं ये कहूँ अपनी राइटिंग में लिखना शुरू कर दिया। ठीक ऐसी ही राइटिंग एक हमें खालसा ट्रैक्ट के अंदर भी देखने को मिलती है। खालसा ट्रैक्ट सोसाइटी पब्लिश करती है बहुत ही ज्यादा चीप बुकलेट, ठीक है। अब ये जो चीप बुकलेट्स होती है वो एक सिमिलर मैसेज दे रही थी। सिमिलर मैसेज क्या दे रही थी कि किस तरीके से वुमन को बहुत ही ज्यादा ओबीडेंट वाइफ बनना जरूरी है, किस तरीके से उन्हें एक ओबीडेंट वाइफ बनाया जा सकता है। बंगाल की अगर हम बात करते हैं तो बंगाल में हम देखते हैं कि एंटायर सेंट्रल कैलकाटा के अंदर बटला नाम से कोई चीज जो थी ना वो बुक्स के रूप में बिकी रही थी। अब क्या था तो देखो, an entire area in central Calcutta the Batla was devoted to be printed of popular books. अब एक बटला नाम की जगह थी जहां पे क्या होता था ना, जहां पे ज्यादा से ज्यादा बुक्स को प्रिंट किया जाता था, ठीक है। बटला नाम की कोई जगह थी। You could buy cheap edition of religious tracts and scriptures as well as literature that was considered obscene and scandalous. अब देखो क्या होता था ना, बटला एक जगह थी जहां पे हमें कई सारे बुक्स का प्रिंटिंग पब्लिशन देखने को मिलता था। ओके, अब यहाँ पे मिलती कौन कौन सी बुक थी, तो देखो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा चीप एडिशन बुक हमें देखने को मिलती थी। कौन सी बुक्स होती थी तो देखो रिलीजियस ट्रैक्ट्स यहाँ पे हमें देखने को मिलते थे, यहाँ पे हमें स्कल्पचर्स देखने को मिलते थे, साथ ही साथ जो ऑब्सीन और स्कैंडलस, मतलब जिसके अंदर कुछ ना कुछ है ना, एक हम ये कहें अगेंस्ट वाली, मतलब कुछ ना कुछ ऐसी चीजें जो गलत है सोसाइटी में, या फिर मैं ये कहूँ कि जिसके ऊपर कोई ना कोई लड़ाई हो सकती है, कोई ना कोई इशू बन सकता है ना, ऐसी बुक्स भी आपको यहाँ बटला में देखने को मिल जाया करती थी। लेट 19th century start होती है। लेट 19th century में आप कुछ और चेंजेस के साथ हम आगे बढ़ते हैं। Bring profusely illustrated with woodcuts and coloured lithographics. अब हम ये देखते हैं कि कई सारे जो लिथोग्राफिक्स वगैरह थे वो अब बुक्स के अंदर आने वाले थे। और जो पैडलर्स होते हैं, मतलब साइकिल के ऊपर, या फिर मैं ये कहूँ कि पैदल पैदल एक जगह से दूसरी जगह जाने वाले, या फिर एक जगह से दूसरी जगह कुछ चीज को बेचने वाले जो पैडलर्स हुआ करते थे, लोग हुआ करते थे, उनको हम पैडलर्स कहते हैं। Peddlers took the Batla publication at homes. अब पैडलर्स जो हुआ करते थे ना, वो बटला में बनी हुई बुक्स को घरों तक पहुंचाया करते थे।
ऐसा नहीं होम डिलीवरी सर्विस था, बेचने जाया करते थे peddlers. Okay, enabling womens to read them in their leisure time. अब ये इससे होता क्या था कि वुमेन्स के पास जो भी खाली टाइम है, ठीक है, उस खाली टाइम में वो कुछ ना कुछ अच्छा पढ़े लिखे, उसके लिए बटला पब्लिकेशन जो कि बहुत सस्ती बुक्स प्रोड्यूस किया करता था, वो सस्ती सस्ती बुक्स को घरों तक पहुंचा दिया जाता था। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहीं पे कंप्लीट होता है। कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, वीडियो बहुत अच्छा लगे तो कमेंट करो, और साथ ही अगर ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो Scoreshala के यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.